हेलो दोस्तो मैं रिक शुटेक दिना दिन से और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप कैसे Windows 10 में Mobile Hotspot Feature को Disable कर सकते हैं जी हाँ अगर आप चाहें तो इस Feature को Disable कर सकते हैं और किसी को भी अपने Windows 10 PC के Wi-Fi Data यूज़ करने से रोग सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले सर्च पार पे Local Group सर्च करिए और Enter प्रेस करिए Local Policy Group पेरिटर ओपन हो जाएगा अब Computer Configuration फोल्डर पे डबल क्लिक करिए और फिर उसके बाद Administrative Templates फोल्डर पे डबल क्लिक करिए यहां आपको Network का फोल्डर दिखेगा उसपे डबल क्लिक करिए फोल्डर expand हो जाएगा अब आपको Network Connections फोल्डर पे जाना है और डबल क्लिक करना है यहां Network Connection Settings के नीचे आपको बहुत सारे options दिखेंगे जिसमें जिसमें Prohibit Use of Internet Connection Sharing on your DNS Domain Network option भी दिखेगा उसपे डबल क्लिक करिए एक नया Windows खुल जाएगा जो by default not configured state पे होगा इस option को हमें Enable करना होगा तभी Internet Connection Sharing ब्लॉक होगा चलिए इसे Enable कर लेते हैं तो दोस्तो इस सरा आप Windows 10 में Mobile Hotspot फीचर को Disable कर सकते हैं अगर आपको इस वीडियो पसंद आए तो इसे Like करना ना भूलें और ऐसे ही और वीडियो के लिए हमारे चैनल Tag दना दिन को सब्सक्राइब करें धन्यवाद